ये शंगत और संगत की परिवार की हर नूर में मालिक का नूर छुपा है हर दिल में त्यार छुपा है और उनके रहमत के साय में वो सुचे जी रही है अगर आप उनके लिए उनके हितों के वास्ते आप जरा भी आगे कदम बढ़ा दोगे तो मालिक आपको प्यार से लग देगा इसलिए आप सोचो सोचो जरा गुरु घटगट में बैखे हुई है हर घट में विनाज रहे हैं और आप कभी भी मसमया के गुरु चले गए शब्ग सरूपी संग है कभी न होते दूर भीएज रखिये चित्त में दीखेगा सत्य नूर को दिखाई दीखाई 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 गुरु के शेजवा की जिए तजिए कुल अभिमान अभिमान को आप प्यार दो यह जहिंकार जिसमें जुब्ले हुए हपीरों ने कहा कि रही मन की रही लावली जो परसे चित लाए अपरसत मन मैला करे सो मैदा जरी गया है आज की बात नहीं है और आज की बानी नहीं है और आज के शक्त नहीं है उस समय डाल बहुत होता था डाल का किनका मतर का किनका और चना का किनका जो बच जाता था तो उस समय रोटियां बनती थी जो बुदर के आज हो चले है उनसे आप पूछोगे तो अपने बच्पन में उब ऐसी रूटी खा चुके है खाने में तक्रीप होती है उसी को कहते है रहीला महा पुछ कहते है रहिला की वनी जो परसे चितलाय चितने खुछी है कि आज हमारे दरवादे पर कोई मिर्मान आया हुआ है न जाने, न जाने कौन से गुल पर दया निधी रीज जाते हैं कौन से गुल पर प्रशन हो जाते हैं दर आइए सोचना चाहिए और न जाने किस देश में वो खुदा आये हुए दरफ सोच लीजिए कभी भूखे को लोटी खिलाया नहीं कभी भूखे को लोटी खिलाया नहीं बादयमित पिलाने से क्या फायदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बादयमित पिलाने से क्या फायदा बिया दूस कर समदिए मेरी प्यार ठना रहा कि हमारी जो खरांदारियत है हमारी जो खरांदारी जज़वात है हमारी जो जातिये संस्कार है उनको आप तैसने हदमत करोगी अपने दिल में दया का भाव रुखो आज मुझे भी हखकष्ट हुआ कि कुछ बच्चे मेरे सामने बात कर रहते कि आरे इंटर्नेट पर भी जुगा चलता है और अबने का यह क्या है भारे सरकार को भी इन विश्यों पर विजार करना चाहिए यह क्या है यह क्या है नहीं सुचने की बात है फिर से पढ़ी हुई गुर्ण की शेवा की जिए सजिह पुर अभिमान हमने अहमकार को खतन कर दीजी अब हमकार क्या है कि हम ब्रामर है हम चत्री है हम दाष्य है और हम सुख्य है हो कुछ नहीं है मातमा उने कहा कि यह क्या है गुण करम चातर वाई रिम माल सिस्टम गुर्व कर्म दिभास है। चारों गर्ण में गुर्व और कर्म के आधायदर बीभाजम किया गया। अगर गुर्व कर्म नहीं रहे तो आपको दिभाजम कूलिए। आपको टयाद तो किया गया। आपको सोभा तो बढ़ाती गई, आपको मुगत पहना दिया गया, लेकिन आप इस योग्य नहीं हो। सम्तों ने भी बात लिखा कि बड़े बढ़ाई पाएकर रोग रोग हमकार सत्वुन के परश्यविन अचारों बरण चमार। अगर लंबी कत्वा बढ़ाएगे तो लंबी हो जाएगी, लेकिन बगेर बूर्यों के इस ग्यान के पत्वरा पागे बढ़ने के योग्य नहीं हो। चोकि आप सुद्ध, शाओ, त्याग की गईमा से बरिपोर नहीं हो। आपका मन रूचा हुआ है, आंसे ठिनगारी निकल लही है, ऐसा खिलाना मोलहिद है, सो मैदा जल जाएगे, वो मैदा उसके अंदर गया, वहां भी जल गया, आपने खिलाने की कपुर चाहा, वो भी जल गया। और यहां महामपुर्श कहते हैं कि पाप पो यदू नौ जबना से, तपावे ममपुर में बासे, पाप उसके का जखिरा आपने तैयार कर लिया, इतना ग्राम बार लगा लिया, और इतनी बड़ी घीर लगा लिया, अब इसे बढ़के जाओ भी कहते हैं। तेरा दूश तर सुच वापुर्ण दीपक ले गुरू ज्यान को, जगात अधेरे मां। ए फ्रिम्यो, दीपक लो। का दीपक जला हुआ है, भूश के रोशी में आगे मलो, आप भुतिशा मिलती रहेगी। माई दसन दिलता रहेगा, प्याट में दिलता रहेगा। आप जाने किन-किन नायाद दोखों से माला माल हो जाओगे। काम प्रोध मद मोह में, सजोर से राएं। माद माद के देए। काम प्रोध मद लोग मो एहकार इस्या थेश मद मत्सर। इतने रोग गाएगे हैं कि मानस रोग की अगर या क्या मानस के मुतारिक की जाए। जो इन रोगों से पहले बार तो ये कि काईना का कोई जीव सुरक्षित नहीं है। ये तो मानस रोग है, मन के रोग है। और आठ्वा के लोगों का ज्यान ही नहीं है। और सरीर के लोगों के कोई इस्यान ही। अगर तो कहते हैं आप ज्यान जाते हों। आप इनी च्वियाओं में, इनी सोक समुत के शागर में आपका पूरे दीवन भीठ जाएगा। जाएगा।